हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD job में। काफ़ी अच्छी vacancy का नोटिफिकेशन जारी किया गया है Air Force School से। इस वीडियो में हम तीन Air Force School की बात करेंगे जहां से vacancy का नोटिफिकेशन जारी किया गया है। पीआरटी, टीजीटी, पीजीटी सभी सब्जेक्ट की vacancy आई है, साथ में नॉन टीचिंग पोस्ट की भी vacancy निकाली गई है। फ्रेशर बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। बीएड, डीएलएड, बीटीसी, बीएलएड यदि आपने किया है, कोई भी डिप्लोमा डिग्री वाले, यहाँ पर हर पोस्ट की vacancy जारी की गई है। सैलरी 47,600 यहाँ पर अलग-अलग पोस्ट के लिए रहने वाली है। तो 11 पेजेस की जो है ये पीडीएफ फाइल है, complete जानकारी आप लोगों को इसी में मिलेगी। सभी सब्जेक्ट की vacancy है हर पोस्ट में और सैलरी भी जो है मेंशन की गई है। जैसे टीजीटी के लिए 44,900 सैलरी रखी गई है। अगर हम पीआरटी की बात करते हैं तो पीआरटी में 35,000 के अबव जो है सैलरी है। पोस्ट ग्रेजुएट Teachers की अगर हम बात करें तो पीजीटी के लिए 47,600 सैलरी रहने वाली है। स्कूल की जो है मेन वेबसाइट पर आप लोगों को एप्लीकेशन फॉर्मेट भी मिल जाएगा। अभी डिटेल में नोटिफिकेशन हम पढ़ने वाले हैं, कौन-कौन से सब्जेक्ट के लिए क्या क्वालिफिकेशन कही गई है, एज क्या है, कैसे अप्लाई करना है, वो सारी चीजें आप समझिएगा। एप्लीकेशन फॉर्मेट इस तरीके का रहेगा। जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहेंगे तो उसे जो है आप इस तरीके से टिक करेंगे, ठीक है। और ऑनलाइन नहीं भेजना है, ऑफलाइन मोड में आप लोगों को एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करके फिल करना है, अपने डॉक्यूमेंट सभी अटैच करने हैं और फिर जो है स्कूल के नाम से भेज देना है। अब नोटिफिकेशन को जो है अच्छे से देख लेते हैं। सबसे पहले आप लोगों को बता दूं कि एप्लीकेशन फॉर्म जो आप लोगों को मैंने अभी दिखाया था 7 मार्च से लेकर 13 मार्च तक ही जो है अवेलेबल रहेगा मेन वेबसाइट पर, तो उससे पहले ही जो है इसे डाउनलोड करके आप रख लेंगे अपने पास। और 14 तारीख तक, 14 तारीख थर्सडे तक जो है last date रहेगी सबमिट कराने की। कैसे जो है भेजना है वो सारी चीजें हम अभी डिस्कस करेंगे। सबसे पहले क्वालिफिकेशन देख लेते हैं। पीजीटी geography के लिए vacancy जिसमें 47,600 सैलरी रहेगी। आपकी मास्टर डिग्री geography में होनी चाहिए 50% मार्क्स के साथ में, और साथ में जो है बीएड की डिग्री आपके पास होनी चाहिए। टीजीटी मैथ्स के लिए जो है 44,900 सैलरी है, मास्टर डिग्री या बैचलर डिग्री आपकी मैथ्स में होनी चाहिए। और यहाँ पर जो है आपके पास मैथ्स के साथ में physics, chemistry, electronics, computer science and statistics, इनमें से जो है एक सब्जेक्ट हो, बैचलर ऑफ एजुकेशन यानी बीएड भी होना चाहिए। साथ में जो है सीटेट paper 2, टीजीटी के कैंडिडेट के लिए सीटेट paper 2 क्वालिफाई जरूरी है। टीजीटी संस्कृत की vacancy है, हिंदी की vacancy है। नेक्स्ट टीजीटी साइंस की vacancy है, क्वालिफिकेशन वही है, मास्टर डिग्री या बैचलर डिग्री और साथ में बीएड।
और सीटेट paper टू टीजीटी के लिए। नेक्स्ट टीजीटी साइंस की vacancy है, टीजीटी सोशल साइंस की। सोशल साइंस में जो है सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन आप देखें हर जगह अलग अलग होता है, जैसे केवीएस में, एनवीएस में अलग अलग है और ये Air Force School है तो यहाँ पर लिखा है मास्टर डिग्री या बैचलर डिग्री जिसमें history, geography, economics, political science, इनमें से दो सब्जेक्ट होने ही चाहिए, जिसमें हिस्ट्री या geography एक सब्जेक्ट तो कंपलसरी होगा और साथ में जो है बीएड और सीटेट paper टू। उसी तरीके से टीजीटी कंप्यूटर साइंस के लिए बीएससी कंप्यूटर साइंस या बीसीए 50% मार्क्स के साथ में, या बीई बीटेक कंप्यूटर साइंस या आईटी में, या फिर ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने ग्रेजुएशन किसी भी सब्जेक्ट से किया है, एनी सब्जेक्ट, साथ में जो है ए लेवल कोर्स का डॉएक अगर है तो बिल्कुल आप अप्लाई कर दें। टीजीटी म्यूजिक वोकल की vacancy है, डांस की है, स्पेशल एजुकेटर की है, काउंसलर की vacancy है। आ, उसके बाद टीजीटी स्कल्पचर की vacancy. अभी जो है प्राइमरी Teachers की vacancy देखें जनरल में, जनरल में सभी सब्जेक्ट आ जाते हैं, हिंदी, इंग्लिश, मैथ्स, ईवीएस, ठीक है। तो यहाँ पर जो है कुल vacancy की संख्या है चार, सैलरी है थर्टी फाइव थाउजेंड फोर हंड्रेड। यहाँ पर जो है सीनियर सेकेंडरी ट्वेल्थ आपका फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ में और दो साल का डिप्लोमा एलिमेंट्री एजुकेशन में होना चाहिए, या फिर बीएलएड वाले, बीएलएड वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, सी टेट या फिर आपके राज्य का टेट हो paper वन क्वालिफाई तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। अब आपको ध्यान में रखना है कि टीजीटी के लिए केवल सी टेट paper टू वाले यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे, बट पीआरटी के लिए, प्राइमरी टीचर के लिए जो है सी टेट वाले भी अप्लाई कर सकते हैं और एस टेट वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। आपके राज्य का टेट होना चाहिए। पीआरटी कंप्यूटर साइंस के लिए बीएससी कंप्यूटर साइंस या बीसीए, बस इतना ही मांगा गया है। नेक्स्ट फिजिकल एजुकेशन टीचर के लिए जो है बीपीएड होना चाहिए ग्रेजुएशन के साथ में। असिस्टेंट लाइब्रेरियन की vacancy है तो लाइब्रेरी में आपका डिग्री। पीआरटी काउंसलर की vacancy है जिसमें एमए psychology में और डिप्लोमा आपका काउंसलिंग में होना चाहिए। नेक्स्ट स्पेशल एजुकेटर की vacancy है प्राइमरी Teachers के लिए। पीआरटी वेस्टर्न म्यूजिक डांस की vacancy है। उसके बाद बैंड की, बास्केटबॉल कोच की भी vacancy निकाली गई है यहाँ पर बास्केटबॉल की, जिसमें दो vacancy है। तो बीपीएड जो है चाहिए कोच के लिए, ठीक है। साथ में जो है अगर कोच के लिए अप्लाई करेंगे तो यहाँ पर केवल कोच के लिए ही एक्सपीरियंस मांगा गया है, बाकी किसी भी पोस्ट में किसी भी सब्जेक्ट के लिए अनुभव नहीं मांगा गया है। कोच में ताइक्वांडो है, स्केटिंग है, बास्केटबॉल है, तो ये रहेंगे।
फुटबॉल है, उसके बाद जो है योगा कोच की vacancy है, नेक्स्ट वेस्टर्न म्यूजिक एथलेटिक की vacancy है, डॉक्टर की vacancy है, नर्सिंग असिस्टेंट की vacancy है। डॉक्टर की vacancy के लिए एमबीबीएस और नर्सिंग असिस्टेंट के लिए बीएससी नर्सिंग में और साथ में डिग्री होनी चाहिए। हॉस्टल वार्डन में केवल वुमेन ही अप्लाई कर सकती हैं, 25,500 सैलरी रहेगी, ग्रेजुएशन आपकी होनी चाहिए, बस इतना ही मांगा है हॉस्टल वार्डन के लिए। एलडीसी अकाउंटेंट की जो vacancy है जिसमें नंबर ऑफ सीट है दो, जिसमें ट्वेल्थ आपका होना चाहिए, टाइपिंग स्पीड 40 वर्ड पर मिनट होनी चाहिए, अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर की आपको नॉलेज मांगी गई है। नेक्स्ट जो है एलडीसी एडमिन की vacancy है जिसमें ट्वेल्थ फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ में और typing speed 40 word per minute, MS Word इसकी जो है आपको यानी एमएस ऑफिस पर काम करना आपको आना चाहिए। नेक्स्ट है लैब असिस्टेंट, बायोलॉजी के टीचर की सॉरी लैब असिस्टेंट की vacancy है बायो में, जिसमें बीएससी आपकी बायो में होनी चाहिए 50% मार्क्स के साथ में, लैब असिस्टेंट की vacancy है और अंत में जो है ड्राइवर की दो vacancy है। तो ये जो है मैंने आपको क्वालिफिकेशन बता दी, सैलरी बता दी और अब जो है बाकी चीजें देख लेते हैं। सिलेक्शन जो है रिटन एग्जाम होगा और इंटरव्यू या डेमो भी होगा, ठीक है। एज की अगर हम बात करें तो पीजीटी के लिए जो है अपर एज लिमिट रहेगी 55 ईयर, टीजीटी के लिए भी 55, या पर सभी के लिए जो है 55 ईयर तक के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं किसी भी पोस्ट में, किसी भी सब्जेक्ट के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं। रिटन test जो है इन्होंने बताया है कि 6 अप्रैल 2024 सैटरडे के दिन होगा, air force Bal Bharati school, Lodhi road, New Delhi 3, ठीक है। उसके बाद जो है लिखा है names of the short listed candidate for written test will be displayed on the school website. तो आप लोगों को सूचना जो है मिल जाएगी 22 मार्च 2024 को मेन वेबसाइट का लिंक आप लोगों को शेयर किया जाएगा ताकि आप लोग चेक करते रहें। 22 मार्च तक जो है आप लोगों को डेली देखना है, अगर आप फॉर्म भरते हैं तो डेली देखते रहें। 22 मार्च को आप लोगों को अपना नाम जो है नजर आएगा और आप लोगों को रिटर्न के लिए 6 अप्रैल 2024 सैटरडे के दिन जो है पहुँच जाना है। अब कैसे अप्लाई करना है तो फॉर्म आप लोगों को बता दिया है मैंने, इस तरीके का फॉर्म है और एड्रेस सब बता देते हैं। एप्लीकेशन फॉर्म जो है फीस लग रही है आपकी three hundred rupees for each post. हर पोस्ट के लिए अलग-अलग आपको अप्लाई करना होगा। तीन सौ रुपये आपके हर एक पोस्ट के लिए आपको देने हैं। डिमांड ड्राफ्ट बनवानी है आपको, बैंक में जाकर आप बनवा सकते हैं डीडी, ठीक है। और जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसके लिए आप लोगों को तीन मेन वेबसाइट के लिंक दिए गए हैं, चाहे आप यहाँ पर जाकर, चाहे आप T A F double S P इस साइट पर जाकर या एयरफोर्स बाल भारती स्कूल इस साइट पर जाकर आप एप्लीकेशन फॉर्म, अ, यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं।
नेक्स्ट बता दिया आपको कि ऑफलाइन मोड में ही जो आप लोगों को भेजना है, या तो आप स्कूल में जाके सबमिट करवाएँ डायरेक्ट जाके, अगर आप आसपास रहते हैं, अगर आप दूर रहते हैं तो एड्रेस है air force Bal Bharati school, Lodhi road, new Delhi one one triple zero three, सात मार्च से चौदह मार्च तक। आपको साथ में क्या क्या लगाना है एप्लीकेशन फॉर्म के साथ में आप अटैच करेंगे सेल्फ अटेस्टेड फोटो कॉपीज आपके जितने भी डॉक्यूमेंट है। सेल्फ अटेस्टेड फोटो कॉपीज का मतलब क्या है कि आपके जो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट है उनकी फोटो कॉपी निकाल के और नीचे आपको खुद के साइन कर देने हैं, बस इतना करना है। टेंथ की मार्कशीट जो है date ऑफ बर्थ के लिए रहेगी। उसके बाद जितने भी आपकी क्वालिफाइंग डिग्री मार्कशीट हैं ये सब लगा देंगे। आपके पास जो डिग्री डिप्लोमा है, बीएड किया है आपने, बीएड किया है, डीएलएड किया है, ठीक है, वो लगा देंगे आप। अगर अनुभव है तो अनुभव सर्टिफिकेट लगा दें, बाकी जो है एक्सपीरियंस बिल्कुल नहीं मांगा है। सी टेट पीआरटी के लिए paper वन या फिर S TET paper one PRT के लिए, और सी टेट paper टू जो है वो आपको टीजीटी के लिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आप लगाएँ। अब चलिए मैं आप लोगों को एप्लीकेशन फॉर्म बता देती हूँ कहाँ से आपको डाउनलोड करना है। सबसे पहले जो है स्कूल की मेन वेबसाइट पर आना है, air force golden jubilee institute, Subroto park, new Delhi. उसके बाद जो है ये स्कूल की मेन वेबसाइट है, बाकी चीज़ें और भी आप देख सकते हैं। जितनी आपको फॉर्म भरने के लिए चाहिए वो मैंने आप लोगों को बता दी है। फिर भी जब भी आप कहीं स्कूल ज्वाइनिंग करें उससे पहले आपको स्कूल के बारे में नॉलेज होनी चाहिए। तो यहाँ रिक्रूटमेंट आपको नजर आएगा राइट साइड में, इस पर आप लोगों को क्लिक करना है। अब देखिए यहाँ पर सबसे नीचे देखें application for recruitment of teaching and non teaching staff contractual. ये जो vacancy है ये कॉन्ट्रैक्ट बेस पर है फिलहाल, और हर साल यहाँ पर vacancy आती है। अगर आप चैनल से जुड़े हैं, आपने चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है तो आपने देखा होगा कि लास्ट ईयर भी जो है यहाँ से vacancy आई थी। सैलरी जो यहाँ पर मेंशन की गई है वही सैलरी जो है यहाँ पर Teachers को मिलती भी है, ठीक है। तो सैलरी काफ़ी अच्छी है। आप एक साल काम करते हैं, दोबारा से अगर आपका काम अच्छा होता है तो आप लोगों को यहाँ पर दोबारा से आपकी पोस्ट को रिन्यू कर दिया जाता है। तो यहाँ पर क्लिक here करेंगे तो आप लोगों को एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा इस तरीके से। अगर आपको नोटिफिकेशन देखना है तो इसी के ऊपर आपको ये दिख रहा है क्लिक here, इस पर आप क्लिक कर लेंगे। बाकी जो है इससे पहले वीडियो बनाया गया था जब पीआरटी जनरल की vacancy थी, तो उन, उन बच्चों की जो लिस्ट है वो बिल्कुल जारी हो गई है, वो देख सकते हैं। List of short listed candidate for the post of PRT general for interview, ठीक है। तो इंटरव्यू की date जो है वो बिल्कुल आ, उनको पहले से ही पता थी, एप्लीकेशन फॉर्म जब उन्होंने फिल कर लिया था। अभी जो है शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट की जो लिस्ट है वो जारी हो गई है, तो आप देख सकते हैं जिन्होंने भी प्राइमरी जनरल के लिए अप्लाई किया था इससे पहले जब वीडियो बनाया गया था, जब आप लोगों को बताया था, तो इस क्लिक here पर आप क्लिक करके पता कर सकते हैं, ठीक है।
इस तरीके से जो है ये पूरी लिस्ट है जिसमें कैंडिडेट का नाम, उनके पेरेंट्स का नाम, ठीक है, ये पूरी लिस्ट आपको नजर आ जाएगी। तो जो भी कैंडिडेट फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं, next PRT, TGT, PGT, non teaching staff के लिए लिंक आप लोगों को वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो वहाँ से जो है आप लोग मेन वेबसाइट पर आकर फॉर्म डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you.